मध्य Australia में गाड़ी चलाना आसान नहीं है, क्योंकि यहाँ कदम कदम पर धूल, बाढ़, आग, ध्वस्त सड़कों और नेटवर्क की कमी से जूझना पड़ता है। और जल गाड़ी में खाने पीने की चीज़ें भरी हों, तब बेहद सावधानी बरतनी पड़ती है। Australia सरकार ने स्थानीय समुदाय के लिए वर्ष उन्नीस सौ उनचास में उत्तरी इलाके के लाजामानु में स्वायत्त क्षेत्र का गठन किया था। बाद में दूसरे समुदायों के अनेक लोग विस्थापित होकर लाजामानु में बस गए। लाजामानु की आबादी आज सिर्फ 800 है। Australia के दूसरे आदिवासी समुदायों के इलाकों की तरह लाजामानु में भी लोगों की जरूरतों की पूर्ति के लिए एक ही दुकान है, जिसमें खाने पीने की चीज़ों से लेकर डायपर और वॉशिंग मशीन तक सब मिलता है। इस दुकान में सामान की आपूर्ति सप्ताह में तो कभी दो सप्ताह में एक बार होती है। सामान की आपूर्ति करने वाले ट्रक ड्राइवरों को उबड़-खाबड़ रास्तों और प्रतिकूल वातावरण से गुजरना पड़ता है। रिकॉर्ड बारिश, तूफान व बाढ़ के कारण लाजामानु तक पहुँचने वाली इकलौती सड़क इस साल के शुरुआती कुछ महीने तक कटी रही थी। इससे लाजामानु की अकेली दुकान में खाने पीने के सामान, पानी और दवाओं की आपूर्ति रुक गई। जब हालात बेकाबू हुए, तब लाजामानु के लोग और जरूरी सामान के आपूर्तिकर्ताओं ने northern territory की सरकार से आपातकाल की घोषणा करने के लिए कहा। लेकिन जब ऐसा नहीं हुआ, तब स्थानीय लोगों के प्रयास से एक इंजन वाले एयर चार्टर के जरिए लाजामानु में जरूरी वस्तुओं की आपूर्ति हुई, लेकिन मांग के हिसाब से मंगाया गया सामान कम था। स्थानीय लोगों की शिकायत थी कि अगर बड़े सैन्य विमानों से सामान की आपूर्ति होती तो दुकान में जरूरी चीजों की इतनी कमी नहीं होती। लाजामानु से 500 मील दूर स्थानीय मिनेरी समुदाय के शहर हॉडसन हाउंस और वहां से 750 मील दूर बोरोलुला शहर भी बाढ़ के कारण मुख्यधारा से कट गए हैं। बोरोलुला में खाद्य पदार्थों की कमी है, जिससे खरीदारी बढ़ गई है। नेटवर्क उप हो जाने से वहां क्रेडिट कार्ड के जरिए भुगतान भी नहीं हो पा रहा। मार्च के अंत तक बाढ़ के भयावह हो जाने से बोरोलुला से लोगों को निकालने के लिए सैन्य अभियान चलाया गया। इन विभिन्न जगहों के स्थानीय समुदायों का कहना है कि विपत्ति के समय Australia की संघीय सरकार और northern territory सरकारी का रवैया निराशाजनक रहा है।